ठीक है? राम क्या है? ईश्वर है, वो अल्लाह है। आप उनको राम कहिए, ईश्वर कहिए, अल्लाह कहिए, आप उनको बौद्ध कहिए, ठीक है? तो ईश्वर की वजह से हम सब यहाँ पर हैं। तो हम तो उनमें प्राण कहीं-कहीं डाल के मतलब हम ऐसी प्रार्थना करते हैं भाई ईश्वर यहाँ पर हमारे सामने है, हमारे कर्म शुद्ध।
हमारी आस्था है ये मूर्ति में हमने इसको अब इसमें मान लिया कि साक्षात है।
पर वो तो अब वो ज़बरदस्ती ला रहे हैं राम को, वो ज़बरदस्ती राम को ला रहे हैं, तो ऐसे तो राम आने से रहे।
नमस्कार, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल बोल पिचासी। मेरे साथ जो शख्सियत खड़ी हैं, आप पत्रकारिता के क्षेत्र में बड़ा नाम है, मृग्या गौर हैं आप। और भारत में कहीं भी किसी भी लेवल पर कहीं भी असमानता होती है, कहीं भी भेदभाव होता है तो उस पर मुखर होकर के बोलती हैं। आज जिस प्रकार से देश भर में एक माहौल बनाया जा रहा है कि राम में पूरा भारत हो गया, हिंदुत्व की लहर है और भगवा भगवा चारों तरफ कर दिया गया है और कहीं ना कहीं एक रंग में रंगने की कोशिश की जा रही है। भारत संविधान का वो preamble, we the people of India, हम भारत के लोग, उसको कहीं ना कहीं कुचलने की कोशिश की जा रही है। बहुत सारे सवाल मन मस्तिष्क में हैं। आ, मैं मैडम से पूछता हूँ, मैडम थोड़ा सा आ, बताइए लोगों को कि जिस प्रकार से आ, मोदी जी ने आ, चार शंकराचार्य नाराज हैं, उसके बावजूद भी वो अपनी जिद पर अड़े रहे, शंकराचार्यों की नहीं सुनी गई। पहले कांग्रेस के ज़माने में एक, एक समय था कि धर्म के हिसाब से सरकारें चलती थी, आज सरकार जो है वो धर्म धर्म जो है वो सरकार के तरीके से चल रहा है।
देखिए, चारू शंकराचार्य ने ये जो 22 तारीख है और प्राण प्रतिष्ठा का जो समापन समारोह है कि मीन्स आज वास्तव में उनके अंदर जो पहले हिंदुत्व में जो होता है, जो सनातनियों का कार्य है कि मूर्ति जो अब वो नहीं रही, अब वो भगवान हो गए, उनके अंदर प्राण डाल दिए गए। तो इसमें चारों शंकराचार्य ने इसका विरोध क्यों किया? शंकराचार्य तो आंदोलन से जुड़े रहे। और हम बताना चाहेंगे कि जो पुरी के शंकराचार्य रहे हैं और जो दूसरे शंकराचार्य भी जो प्रमुख रहे हैं, उनमें से जो एक स्वामी अविमुक्तेश्वर आनंदा जो हैं सरस्वती जी, उन्होंने विशेष तौर पे कहा कि लाइक हम लोगों ने तो केस भी लड़ा है, you know petitions जब शुरू में गई हैं तो वहाँ भी हम लोगों ने पूरी तरह से उसको फॉलो किया है और अनेकों सनातनियों ने, क्योंकि ये 500 साल पुराना इसका इतिहास रहा, अनेकों सनातनियों ने पिछले 100 वर्षों से इसको दोबारा मंदिर लाने की कोशिश की है। तो ऐसे में वो जम के फिर अब विरोध क्यों कर रहे हैं? चारों के चारों जो प्रमुख हैं, मैं बाकियों की बात नहीं कर रही।
हिंदू धर्म के बड़े संत हैं, उनसे बड़ा संत तो कोई है भी नहीं।
हाँ, क्योंकि ये आपको मानना पड़ेगा कि हिंदू धर्म भी एक बार खत्म हो गया था तो शंकराचार्य ने उसको पुनर्जीवित किया है, तो इसलिए इन लोगों का बहुत महत्व है, लोग इनको भगवान ही मानते हैं। तो इनका ये कहना है कि अभी मंदिर पूरा बना नहीं, ये तो विश्व में पहला ही उदाहरण हो गया कि मंदिर पूरा बना नहीं, इसका मतलब मंदिर जो है वो प्रभु का शरीर है, है ना, वो पूरा बना नहीं और आप उसमें अभी से प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं तो ये बहुत
नहीं, शंकराचार्य का कहना है कि इसके ऊपर गुंबद बनेंगे वगैरह वगैरह बनेंगे, लोग चप्पल से पहन करके चढ़ेंगे, गुटखा पान तम्बाकू खाएँगे, प्रभु का अपमान होगा।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि अभी तो देखिए, और एक और बात भी है, अभी तो इसमें जब मंदिर बहुत पवित्र स्थान होता है और अभी तो इसमें मजदूर लगेंगे, वो नहाए धोए होंगे नहीं होंगे, पूरे मंदिर में तो पुजारी जब जब जहाँ भगवान का स्थान है वहाँ बिल्कुल शुद्ध अवस्था में इंसान जाता है वहाँ, और वो भूखे भी होंगे, कैसी दशा में होंगे, मानसिक दशा कैसी होगी, तो ये सब जो प्राण प्रतिष्ठा हम कर रहे हैं आधे अधूरे मंदिर की कर रहे हैं, इसीलिए उन सबने, और मोर ओवर जो ये 22 जनवरी का दिन है तो ये किस तरह दिन चुना गया है, तो वो कह रहे हैं, सभी ने कहा है भाई ये तो राजनीतिकरण हो रहा है। वो जो पुरी के शंकराचार्य जी ने कहा है कि अंदर मूर्ति का स्पर्श करके और कुछ विधियाँ करके मोदी जी जो तो उनमें प्राण डालेंगे और हम बाहर खड़े होकर तालियाँ बजाएँगे।
आज से पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ, राजनेता तो नीचे बैठ करके देखते थे, लेकिन आज प्रधानमंत्री जी खुद ही शंकराचार्य के भेष में हैं, मालाएँ हैं, भगवा वस्त्र हैं। प्रधानमंत्री के पद का भी दुरुपयोग हो रहा है कहीं ना कहीं।
प्रधानमंत्री के पद का शत प्रतिशत दुरुपयोग हो रहा है। प्रधानमंत्री का क्या लेना देना है मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह से, वो किसी और दिन जाते,
दर्शन के लिए जाते, प्राण प्रतिष्ठा तो शंकराचार्य करते हैं।
जब सारे ये लोग, सारे जो प्रमुख पुजारी हैं, शंकराचार्य लोग हैं और जो विश्व हिंदू महासभा के जो लोग हैं और जिन भी लोगों ने इसको परसू किया था और जो भी हिंदू में आज की तारीख में जो भी प्रमुख पुजारी लोग हैं वो सब प्राण प्रतिष्ठा करते और उसके बाद फिर ये लोग जाते तो कितना अच्छा।
अब मतलब आप ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं 2024 का जो चुनाव है उसको ध्यान में रख करके, वोटों के ध्रुवीकरण को ध्यान में रख करके ये किया जा रहा है।
देखिए ये तो अभी देखिए खड़गे जी ने और मैडम सोनिया जी ने क्यों ये ठुकराया प्रस्ताव? ऐसा नहीं है कि उनको शौक नहीं था, कांग्रेस में इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रही। देखिए
कांग्रेसी वैसे मंदिर बनना आएगा जो उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी जी ताले नहीं खुलवाते तो जब तक तो जब तक तो जब तक तो बीजेपी के एजेंडे में भी राम मंदिर नहीं है, बीजेपी के एजेंडे में उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी के बाद आया।
देखिए ये अरुण नेहरू की भी जी की भी इसमें कोशिश रही थी और पर राजीव गांधी की अगर सहमति नहीं होती तो काम नहीं होता, ठीक है ना, बात पक्की है। और बीजेपी ने भी इसमें खूब इन्वॉल्वमेंट लिया है। ये सारी बातें अलग रखते हुए श्री राम जो हैं वो हर हृदय में निवास करते हैं। और आपको मैं बताना चाहूँगी, चाहे आप मुस्लिम्स भी हों, क्रिश्चियन भी हो, आप इंडिया में रहते हैं तो श्री राम, देखिए महात्मा गांधी को गोली लगी तो उन्होंने कहा हे राम, हाँ, हमें कोई भी छोटी सी बात होती है हम कहते हैं राम, तो ये तो भारतीय जनमानस में राम बसे हुए हैं, तो फिर उन्होंने क्यों ठुकराया?
भारतीय भारतीय राजनीति, भारतीय सभ्यता में हर हर जो महापुरुष हुए हैं, चाहे किसी भी समाज के हों, उनका बराबर का योगदान रहा है।
ऑफर?
बुद्ध, कबीर, नानक, रैदास, राम, कृष्ण, सबका सबकी अपनी अपनी मान्यताएँ हैं।
सबकी मान्यता है, पर राम जो जो जनमानस से बसे हुए हैं, तो ये जानना चाहेंगे हम, ये 22 जनवरी का क्या मतलब था?
चुनने का, क्योंकि अभी शायद अप्रैल से वो इलेक्शन की अनाउंसमेंट हो जाएगी, तो ताज़ा ताज़ा मामला रहेगा। और ये मंदिर जो पूरी तरह से इसका कंप्लीशन जो होगा, मंदिर जो पूरी तरह से बनेगा, गुंबद जो इसकी शान बनेगी, मंदिर उभर के आएगा, तो वो तो फिर दिसंबर के टाइम में ये पूरा इसका काम होगा।
कंप्लीट हो पाएगा।
हाँ, कंप्लीशन इसका दिसंबर में होगा, मंदिर पूरा दिसंबर में बन के तैयार आपके सामने आएगा। तो इन्होंने इतनी जल्दी क्यों की? अभी देखिए, राम जी अयोध्या कब आए? वो आए दिवाली में। अभी दिवाली भी नहीं है। राम जी का जन्म कब हुआ? रामनवमी के दिन। अभी रामनवमी भी नहीं है। तो अभी क्या है? अभी इलेक्शन का उद्घोष, इलेक्शन की यात्रा शुरू। तो ये तो मोदी जी ने बिगुल बनाया, बजा दिया। क्या बीजेपी के इलेक्शन का श्री गणेश कर दिया इलेक्शन यात्रा का, ये है और कुछ नहीं।
मतलब जो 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 राम जो है वो बीजेपी में, आरएसएस में, बजरंग दल में और विश्व हिंदू परिषद में सत्तर साल तक जान डालते रहे, हमेशा जान डालते रहे चुनाव पे। आज बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, आरएसएस, बीजेपी के तमाम लोग मिलकर के राम में डाल, जान डाल रहे हैं क्योंकि उनको चुनाव जीत।
देखिए, राम में जान डालने वाले हम कौन होते हैं?
नहीं, बीजेपी तो कर रही है कि हम जो राम को गाने बज रहे हैं मैडम के जो राम को लाए हम उनको लाएँगे।
हाँ, राम सबको लेके आए हैं, ठीक है। राम क्या है? ईश्वर है, वो अल्लाह है। आप उनको राम कहिए, ईश्वर कहिए, अल्लाह कहिए, आप उनको बौद्ध कहिए, ठीक है। तो ईश्वर की वजह से हम सब यहाँ पर हैं। तो हम तो उनमें प्राण कहीं कहीं डाल के, मतलब हम ऐसी प्रार्थना करते हैं भाई ईश्वर यहाँ पर हमारे सामने है, हमारे कर्म शुद्ध।
हमारी आस्था है ये मूर्ति में हमने इसको अब इसमें मान लिया कि साक्षात है।
पर वो तो अब वो जबरदस्ती ला रहे हैं राम को, वो जबरदस्ती राम को ला रहे हैं, तो ऐसे तो राम आने से रहे। अब देखिए 22 जनवरी को डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने प्रेमलेंस जो है, जो भारतीय संविधान का जो स्वरूप है, है उसको आप समर्पित किया है देश को, उसको संविधान सभा के सामने रखा है, स्वीकृति दिलाई है उस स्वीकृति दिलाई है उसको।
आत्मा है।
तो उसमें जो बात जो सामने उभर के आती है आज के परिप्रेक्ष्य में, वो क्या है? तो ये उससे ऑपोजिट चल रहे हैं। उन्होंने सब धर्म को मिला के एक किया है और ये अब हिंदुत्व को आगे लाके सब धर्मों को साइड में कर रहे हैं।
खत्म कर देना। साइड में कर रहे हैं। तो आप मैडम हैं और हमारे चैनल पर पहली बार हमने इनसे बातचीत करने की कोशिश की और बातचीत करने का मतलब यही था कि राम मंदिर का उद्घाटन क्या राजनीतिकरण हो रहा है या वास्तव में राम को जो है वो लाया जा रहा है। और क्या वो लोग जिनको जैसा मैडम ने कहा कि जो राम दुनिया को लाए क्या उनको ये ला सकते हैं, इनकी ताकत है। मैंने जैसा कहा इस इंटरव्यू में कि आजकल गाने बज रहे हैं कि जो राम को लाए थे हम उनको लाएंगे, ये भाषा राजनीतिक हो सकती है। जो राम बीजेपी में, आरएसएस में, बजरंग दल में, विश्व हिंदू परिषद में सत्तर साल तक जान फूंकते रहे, आज उन राम में बीजेपी के नेता जान फूंक रहे हैं। ये कैसा मजाक है? ये धर्म के नाम पर मजाक नहीं तो और क्या है?